हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको जो गेम दिखाने जा रहा हूँ, उस गेम में ब्लैक ने जब लास्ट मूव की थी तब वहाँ पे खड़े लोगों ने जो है वो सोने के सिक्के उछाले थे। ये गेम जो है दोस्तों gold coin game के नेम से भी फेमस है और इस गेम पे दोस्तों मैंने तकरीबन तीन साल पहले वीडियो बनाया था, बट उस टाइम पे जो है इतना कुछ वीडियो एडिटिंग या फिर जो है रिकॉर्डिंग का इतना नॉलेज नहीं था, तो शायद ये गेम जो है वो ज़्यादातर लोगों तक पहुंची नहीं है। सो मेरा पर्पज़ ये है दोस्तों कि ये गेम जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। सो इसलिए जो है मैं इसको वापस से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और यकीन मानिए दोस्तों, आप पूरी गेम देखोगे आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो आइए शुरू करते हैं गेम, जो कि 1912 में खेली गई थी। White साइड से खेल रहे हैं Stefan Levitsky वर्सेस ब्लैक से खेल रहे दोस्तों Frank James Marshall, जो कि काफ़ी पॉपुलर नाम है। उनके नेम पे जो है स्पेनिश ओपनिंग का मार्शल अटैक जो है वो भी रजिस्टर है। तो एनीवेज शुरू करते हैं, जहाँ पे White ने गेम की शुरुआत जो है वो डी फोर से की एंड now marshal ने खेला E six and now E four, पूरा सेंटर लिया यहाँ पे। और नेक्स्ट मूव में जो है वो एक्चुअली अब ब्लैक उस सेंटर पे अटैक करता है with D five and now knight to C three and now C five. और दोस्तों यहाँ पे हम सब जानते हैं कि आजकल जो है पॉन कैप्चर्स डी फाइव खेला जाता है सी फाइव के सामने, and pawn captures D five के बाद वहाँ पे बिशप टू बी फाइव में जो है वो White को एडवांटेज मिलता है। बट ये उस टाइम की बात है दोस्तों जब जो है थियरी इतनी डेवलप नहीं हुई थी। यहाँ पे जो है White ने नाइट एफ थ्री खेला एंड टेक्निकली ये कोई बुरी मूव नहीं है क्योंकि आप अपने पीसेस जो है वो डेवलप कर रहे हो। Knight to C six Marshall ने खेला and now pawn captures on D five, pawn captures on D five and bishop to E two and now knight to F six, castling short, bishop to E seven and now bishop to G five. So यहाँ पे White देखिए अपने सारे जो है माइनर पीस निकाल रहा है एंड ब्लैक ने अब जो है शॉर्ट कैसल कर लिया। इस पोजीशन में दोस्तों एक्चुअली White ने खेला D captures on C five. So white का पॉइंट ये है कि अगर आप जो है बिशप से कैप्चर करते हो then simply bishop captures on F six, queen captures on F six और उसके बाद जो है queen captures on D five और White को जो है एक एक्स्ट्रा पॉन मिल जाएगा और साथ साथ यहाँ पे बिशप पे अटैक भी है। सो क्वीन पे जो है कोई अटैक लेने का प्लान भी नहीं बन सकता। So D captures on C five के बाद इस पोजीशन में है ऐसा दोस्तों कुछ कि इस पोन को जो है वो सपोर्ट एक्चुअली ज़्यादा देर तक किया नहीं जा सकता, मतलब ये पोन जो है डेड पोन ही है। सो इसीलिए यहाँ पे मार्शल जी ने जो है वो actually bishop to E six खेला, राइट। और अब उनका प्लान है दोस्तों simply bishop captures a pawn, so knight to D four जो है वो गेम में खेला गया। But now bishop captures on C five and now knight captures on E six and pawn captures on E six. So यहाँ पे White के पास ऑफकोर्स दोस्तों बिशप पेयर है और दूसरी ओर ब्लैक के दोनों पोन देखे तो जो है दोनों ओपन फाइल पे पोन है। सो इस टाइप के पोन स्ट्रक्चर को हम जो है हैंगिंग पोन बोलते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रेटजी क्या रहती है, यूजुअली अगर White जो है वो पोन के आगे के स्क्वायर को जो है अच्छी तरह से ब्लॉकेट कर पाए, मतलब ये दोनों स्क्वायर को E five and D four को अच्छी तरह से ब्लॉकेट कर पाएगा, then White की गेम अच्छी हो सकती है। और अगर ब्लैक जो है दोस्तों अपने पोन पुश करने में मैनेज होता है तो ब्लैक की गेम जो है अच्छी हो जाएगी। इस पोजीशन में जो है White ने बिशप टू जी फोर खेला, तुरंत ही जो है पॉन ऑन ई सिक्स पे अटैक किया है and now queen to D six, pawn को जो है सपोर्ट दिया।
And now bishop to just H three, क्योंकि अब दोस्तों यहाँ पे थ्रेट थी हमारी नाइट कैप्चर्स ऑन जी फोर की। पहले ये पॉसिबल नहीं था क्योंकि हमारी क्वीन जो है वो पिन थी। And now rook to just A to E eight. Rook A to E eight खेलने का रीज़न ही है दोस्तों कि ऑलरेडी जो है एफ फाइल हमारे लिए हाफ ओपन है, सो वो रुक जो है उधर काफ़ी एक्टिव ही होगा आगे चल के। सो इसलिए रुक ए टू जो है ई एट खेला गया। और ये जो है तकरीबन सारी क्लासिकल गेम में होता है कि कोई भी अच्छा प्लेयर जो है वो अटैक करने से पहले अपने सारे के सारे पीसेस जो है उसको सेंट्रलाइज करने की ट्राई करता है। And now queen to D two white ने खेला, सो वाइट जो है अपने रुक्स कनेक्ट कर रहा है। And now bishop to just B four. So यहाँ पे हम जो है नाइट को पिन कर रहे हैं और आगे चल के डी फोर जो है माइट भी काफ़ी डेडली थ्रेट बन सकती है। इस पोजीशन में White ने जो है वो bishop captures on F six खेला, जिसकी कोई ज़रूरत एक्चुअल में थी नहीं, बट शायद वो दोस्तों यहाँ पे इसलिए खेला कि वो जो है वो नाइट टू ई फोर से डर रहा है। But anyways but knight E four जो है ओके इतनी बड़ी थ्रेट नहीं थी क्योंकि उसमें जो है नाइट कैप्चर्स ई फोर खेला जा सकता था एंड आफ्टर बिशप कैप्चर्स यहाँ पे जो है knight captures on D six आ सकता था, राइट। बट एनीवेज गेम में चलते हैं जहाँ पे bishop captures on F six जो है गेम में खेला गया। And now rook captures on F six, rook A to D one and now queen to just C five. So दोस्तों अब जो है डी फोर काफ़ी बड़ी थ्रेट है। So now queen to just E two, अपनी क्वीन को जो है पिन में से हटाया। And now bishop capture C three, B capture C three and queen captures on C three. So इस तरह से वाइट ने जो है पहला पॉन लूज़ किया, बट वाइट ने ये सोचा कि उसको पॉन वापस मिल सकता है क्योंकि पॉन ऑन ई सिक्स जो है वो पिन है। सो उसने खेला रुक कैप्चर्स ऑन डी फाइव और अब जो है हम pawn captures on D five नहीं खेल सकते, otherwise queen captures on E eight जो है वो वहाँ पे वाइट के लिए अच्छी पोजीशन क्रिएट हो जाएगी। सो नाउ मार्शल ने खेला knight to D four. So दोस्तों नाइट डी फोर का पॉइंट ये है कि आप जो है क्वीन पे अटैक कर रहे हो और ये क्वीन जो है वो कहाँ जाएगी, क्योंकि क्वीन ई थ्री में क्या होगा, सिंपली हम कैप्चर कर सकते हैं, पॉन कैप्चर्स के बाद जो है simply pawn captures on D five खेल सकते हैं, राइट। और अगर आप क्वीन ई वन जैसी कुछ मूव करते हो देन जो है नाइट एफ थ्री चेक आएगा, जिसमें से pawn captures on F three but then rook to G six check and यहाँ पे जो है बिशप जी फोर जैसी मूव खेलना फोर्स हो जाएगा। एंड देन हम जो है queen captures on F three खेलेंगे और वहाँ पे डबल अटैक होंगे, रुक कैप्चर्स ऑन जी फोर और क्वीन कैप्चर्स जो है rook on D five. But anyways game में चलते हैं जहाँ पे नाइट टू डी फोर के बाद वाइट ने जो है वो क्वीन एच फाइव खेला, जो कि उसकी जो है काफ़ी गलत मूव थी। एक्चुअली वाइट के लिए बेस्ट मूव थी कि वो जो है क्वीन ई फोर खेले, वहाँ पे जो है इस पोन को पिन रखे continuous, right. But anyways queen to H five जो है वो वाइट ने खेला। सो उसने ये सोचा कि रुक पे अटैक है, सो यहाँ पे पॉन कैप्चर्स ऑन डी फाइव का कोई जो है सवाल ही नहीं है, उसकी बात सही है दोस्तों। बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अब ब्लैक जो है अपना रुक मूव कर लेगा, राइट। उसने जो है सिंपली रुक को डबल किया एफ फाइव पे और अब वाइट की जिम्मेदारी आएगी कि वो अपना रुक सेव करे। और मीन टाइम यहाँ पे दोस्तों ब्लैक जो है कम्प्लीटली विनिंग है, क्योंकि इस पोजीशन में जो है White ने खेला रुक ई फाइव, बट आप कहीं पे भी खेलते हो actually rook captures on F two जो है यहाँ पे कम्प्लीटली विनिंग है, क्योंकि आप अगर रुक कैप्चर्स ऑन जो है एफ टू खेलते हो then queen to A one check और उसके बाद जो है वहाँ पे मेट आ जाएगी। बट गेम में क्या हुआ, रुक ई फाइव के बाद एक्चुअली मार्शल ने जो है वो रुक टू एच सिक्स खेला, उन्होंने जो है क्वीन पे अटैक किया है। और इस पोजीशन में दोस्तों बेस्ट मूव ये है कि White जो है एक piece they they with bishop captures on E six check, but यहाँ पे एक्चुअली White ने खेला queen to G five, but now rook captures on just H three. Rook captures on H three का पॉइंट ये है कि पॉन कैप्चर्स एच थ्री के बाद knight to F three check आ रहा है जिसमें ये क्वीन जा रही है। सो तुरंत ही जो है रुक कैप्चर्स एच थ्री के बाद आप रुक को कैप्चर तो नहीं कर सकते। सो इस पोजीशन में actually rook to C five खेला गया, क्वीन पे अटैक है और उसके बाद दोस्तों White की क्वीन मूव होगी और नाइट पे अटैक करेगी और उसके बाद आपको जो है दोनों चीज़ें सेव करनी होगी। और यहाँ पे दोस्तों माइट भी काफ़ी रास्ते हो सकते हैं विन करने के लिए, बट Frank Marshall ने जो मूव खेली उस मूव पे दोस्तों लोगों ने सोने के सिक्के उछाले थे। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि Frank James Marshall ने यहाँ पे क्या खेला होगा। रेडी दोस्तों, यहाँ पे उन्होंने खेला queen to G three, what a move है कि नहीं। इस क्वीन को जो है वो एच पॉन से कैप्चर किया जा सकता है, एफ पॉन से कैप्चर किया जा सकता है, क्वीन से कैप्चर किया जा सकता है, बट सारी की सारी मूव जो है वो यहाँ पे गलत है। सब मूव में जो है वो actually black by force win हो रहा है, राइट। तो अब देखते हैं किस तरह से जो है यहाँ पे ब्लैक विन होगा। इस मूव के बाद एक्चुअली जो है एक्चुअली White ने रेजिग्नेशन दे दिया था। तो अब देखते हैं क्या होता है। अगर आप जो है जस्ट पॉन ऑन एच से कैप्चर करते हो, बट देन एक ही मूव में mate, knight E two checkmate. और ये पैटर्न जो है दोस्तों वो है एनेस्थेसिया मेट। और क्वीन जी थ्री के बाद से आप जो है एफ पॉन से कैप्चर करते हो, देन बैक रैंक आ जाएगी like knight E two check, king H one and rook captures on F one जो है वो चेकमेट हो जाएगी। और उसी तरह से क्वीन जी थ्री के बाद लास्ट ऑप्शन, अगर queen captures on G three खेलते हो then knight E two check, king H one और अब क्या होगा दोस्तों, knight captures on G three. So pawn on जो है वो एच तो पिन है, सो इसकी वजह से वहाँ पे कोई चांस नहीं कि उस पोन से कैप्चर करे। और अगर आप जो है एफ पोन से कैप्चर करते हो then rook captures F one जो है चेकमेट आ जाएगी। So king to G one force और अब knight to E two check back और किंग जो है एच वन के बाद यहाँ पे सिंपली ब्लैक जो है अपना रुक सेव कर सकता है, रुक के को एक्सचेंज के लिए भी जा सकता है या रुक से जो है वो अटैक के लिए भी जा सकता है। सो ये पोजीशन दोस्तों जो है वो कम्प्लीटली ब्लैक के लिए विनिंग है। सो इसीलिए जब मार्शल ने जो है क्वीन जी थ्री खेला इस पर्टिकुलर पोजीशन में जो है वो White ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों उस टाइम पे तो जो है लोगों ने सोने के सिक्के उछाले थे, बट आप जो है एक्चुअली लाइक और शेयरिंग की बारिश तो कर ही सकते हो, राइट। सो आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।